एक भैसा अंजाने में एक सेर के गुफा में रहने लगे, जंगल में अकेला इधारुदर घुमता और साम होते ही गुफा में चला जाता, परन्तु ओ नहीं जानता कि एक चाला कलोम्री उस पे नजर रख रहा है, फिर एक दिन रात को भैसा ने देखा दूर से एक सेर आ रहा है ओ समझ गया एक एक सेर की गुफा है भैसा बिना डरे कहा अरे ओ देखो एक सेर आ रहा है चलो आज रात हम दोनों मिलके ओ सेर को खा लेते हैं सेर बहुत डर गया और वहां से भाग गया परंतु दूसरे दिन लोम्री सेर को सब कुछ बता दिया कि ओ एक भैसा है परंतु से पर बहुत डरा हुआ था इसलिए लोम्री को अपने सेरीर से बंद लिया फिर सेर और लोम्री गुफा के सामने गया और भैसा ने फिर बड़ी ही चला किसे कहा अरे तुमने एक ही सेर को ले आया मैंने तो तुम्हें दो सेर लाने को कहा था हम दोनों को अब एक सेर को बाट के खाना पड़ेगा सेर ने लोम्री को सोचा कि लोम्री उनसे मिला हुआ है और लोम्री को लेकर ही वहाँ से भाग गया और भैसा अपनी ही बुद्धी मनता से बच गया